हेलो फ्रेंड्स, ओम नमः शिवाय। मैं हूं indu ahuja, आप सभी का स्वागत करती हूं। कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करती हूं कि आप एकदम खुश होंगे, मज़े में होंगे और अपना पूरा पूरा ध्यान रख रहे होंगे। तो जैसे कि पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आपको सावन के महीने में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ चीज़ें। उन चीज़ों में से कोई भी अगर एक चीज़ भी आप इस सावन के महीने में लेके आते तो वो बहुत ही शुभ तरीके से आपके लिए काम करेगा। अगर इनमें से कोई भी चीज़ आपके पास ऑलरेडी है तो उसके अलावा आप क्या ला, ला सकते हैं वो इसमें से आप देख लीजिएगा। तो सबसे पहली जो चीज़ होगी वो होगा रुद्राक्ष। चाहे वो कितने भी मुखी का हो वो मायने नहीं रखता, मायने रखता यहाँ पे रुद्राक्ष। जैसे कि आप रुद्राक्ष का हाथ में ब्रेसलेट पहन सकते हैं या गले में लॉकेट पहन सकते हैं, कैसे भी आप पहन लें। ऐसा नहीं है कि चांदी में पहनना है, सोने में पहनना है या ब्रेसलेट पहनना है तो ये पर्टिकुलर दिन पे पहनना है, ऐसा कुछ भी नहीं है। केवल ओम नमः शिवाय का आपको जाप करना है इस पर दो मिनट या पाँच मिनट के लिए और आपको इसको पहन लेना है। अगर आप नहीं पहन सकते तो आप अपने पूजा स्थान पर केवल एक रुद्राक्ष ला के भी रख सकते हैं और नॉर्मल तरीके से उसकी पूजा कर सकते हैं। ये हमेशा भी आपके पास पड़ा रहेगा तो बहुत ही शुभ है। जैसे ही ये सावन का महीना ख़त्म हो जाएगा तो रुद्राक्ष को लेके आप अपनी तिजोरी में रख सकते हैं, ये परमानेंट आपके पास पड़ा रहे। रुद्राक्ष रखना बहुत ही अच्छा होता है। सावन के महीने में सफ़ेद चंदन का तिलक लगाना भी बहुत ही शुभ होता है। रोज़ अगर आप इसका तिलक लगाएंगे तो ये बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए। नेक्स्ट जो चीज़ होगी वो होगा शमी का पौधा। घर में शमी का पौधा लगाना बहुत ही शुभ माना जाता है। वैसे तो आप कभी भी लगा सकते हैं, लेकिन सावन में अगर आप ये पौधे को लगाते हैं किसी भी दिशा में तो वो बहुत ही शुभ होगा। इसी के साथ साथ बेलपत्र का भी पौधा लगा सकते हैं, आंकड़े का पौधा लगाना भी बहुत ही शुभ है। आप किसी भी डायरेक्शन में लगा सकते हैं। देखिए मायने ये रखता है कि कहाँ पे आपके जो पौधे हैं वो अच्छे से फलते फूलते हैं, इस बात पे आपको ध्यान देना है। डायरेक्शन पे आप ध्यान मत दीजिएगा। इसमें तो मैं यही कहूँगी बस वो अच्छे से ग्रो करने चाहिए। सावन के महीने में सफ़ेद चीज़ों का दान करना भी बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। कोई भी सफ़ेद चीज़ होती, चाहे वो दूध हो, चावल हो, शक्कर हो, जो आपको समझ में आए, कोई भी सफ़ेद चीज़ का आप दान कर सकते हैं या किसी भी गरीब को या सेवाकर्मी को दे सकते हैं। कितनी भी क्वांटिटी कभी भी आप दे सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। सुहाग की चीज़ें देना भी बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है। आप अपने घर के मेंबर्स को भी लाके ये दे सकते हैं। सुहाग की जो चीज़ें होती है, हरे कपड़े पहनना बहुत ही शुभ होता है, जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था। शिव जी का जो फेवरेट होता है वो होता है डमरू। तो डमरू आप लाके रख सकते हैं घर में। अगर पूरे घर में इसको बजाएंगे तो इसके जो वाइब्रेशंस हैं वो बहुत ही सुपरबली काम करते हैं। आपके घर में बहुत ही पॉजिटिविटी आ जाएगी। आप बच्चों को खेलने के लिए दे सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे को मेमोरी बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाए, उनके अंदर कॉन्फिडेंस आ जाए, तो डमरू पे आप ओम नमः शिवाय का जाप करके उसको एनर्जाइज कर सकते हैं और उसके बाद आप वो बच्चे को खेलने के लिए भी दे सकते हैं। आप खुद भी बजा सकते हैं घर में इसको डेली के डेली। इसके साथ साथ चांदी का छोटा सा नंदी बैल अगर आप लाके अपने पूजा स्थान पे रख दें तो बहुत ही बढ़िया हो जाएगा। जो नंदी बैल का जो चेहरा होगा वो शिवलिंग की तरफ या शिव भगवान की तरफ होना चाहिए। आप उसको तिजोरी में भी रख सकते हैं, अगर तिजोरी में भी रखेंगे तो उनका चेहरा एज यूजुअल अंदर की तरफ होना चाहिए। और ऐसा माना जाता है कि नंदी बैल के कान में अगर आप कोई भी इच्छा बोलेंगे तो वो भी इच्छा पूरी हो जाएगी। आप वो कितनी भी बोल सकते हैं, कभी भी बोल सकते हैं, उसमें हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। ऐसा माना जाता है कि छोटा सा त्रिशूल या चांदी का त्रिशूल या आर्टिफिशियल त्रिशूल, जैसे भी आप सक्षम हो, वो लाके भी आप अपने घर के तिजोरी में रख सकते हैं या पूजा स्थान पे भी रख सकते हैं। आप बाद में भी रखना चाहें तो उसको रख सकते हैं। आप त्रिशूल का जो इमेज है, फ़ोटो है, वो अपने दरवाजे के बाहर भी आप लगा सकते हैं। ये पूरे सावन के महीने में आप चांदी के ग्लास में पानी पिएंगे तो बहुत ज़्यादा शुभ है। अगर वैसा नहीं कर सकते तो कोई भी एक चांदी का गहना आप अपने शरीर पर धारण कर लें, चाहे फिर वो कोई भी हो। इस सावन के महीने में आप पारद, स्फटिक या नर्मदेश्वर का शिवलिंग भी अपने घर में ला सकते हैं और उनकी पूजा कर सकते हैं। इस महीने आप कोई भी तांबे का बर्तन भी खरीद के लेके आ सकते हैं या चांदी भी खरीद सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा आपके लिए शुभ होगा। अच्छा, सावन में ऐसा माना जाता है कि भस्म अगर आप शिवलिंग पे चढ़ाते हैं तो वो बहुत ही सुपर्बली अच्छे से काम करती है। भस्म आप कैसे बना सकते हैं? आप क्या कर सकते हैं, बेलपत्र काफ़ी सारे ले सकते हैं, उसको अच्छे से आप सुखा सकते हैं और सुखाने के बाद आप उसका पाउडर कर लें। तो ये भी भस्म अगर आप चढ़ाएंगे शिवलिंग पे रोज़ या सोमवार सोमवार, तो उससे भी आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी। सावन के महीने में अगर आप बर्फ़ का शिवलिंग बनाएं तो वो सोने पे सुहागा जैसा काम हो जाएगा। आप कभी भी बना सकते हैं, कोई भी सोमवार को भी बना सकते हैं, हर सोमवार को भी आप बना सकते हैं। नहीं तो आपके पास अगर ऑलरेडी शिवलिंग है तो आप उन पे बर्फ़ भी चढ़ा सकते हैं, क्योंकि बर्फ़ भी बहुत ही सुपर्बली काम करता है। बर्फ़ पे आपको मनोकामना करते हुए फिर आपको शिवलिंग पे चढ़ा देना है और ये बाद में जो पानी होगा आप किसी भी पौधे में डाल सकते हैं। बेलपत्र वैसे तो माना जाता है कि बहुत ही शुभ होता है शिवलिंग पे चढ़ाना, लेकिन अब वो पॉसिबल नहीं है तो चांदी का बेलपत्र ज़रूर से अपने पास लेके रखिएगा, वो भी आप चढ़ा सकते हैं। उनको रोज़ धो के आप दोबारा से चढ़ा सकते हैं शिवलिंग पे। मैं मानती हूँ इसमें से काफ़ी सारी चीज़ें आपके पास होगी, लेकिन जो नहीं है उनमें से कोई भी एक चीज़ आप ज़रूर से इस महीने लेके आइएगा या वो उपाय कर लीजिएगा। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ज़्यादा से ज़्यादा आप इस वीडियो को शेयर करें। आपकी ये वीडियो शेयर करने से बहुत लोगों की मदद हो सकती है। आपके फ्रेंड्स, रिलेटिव सब जगह पे इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक आप अपना पूरा ध्यान रखिएगा। Wish you all the best, God bless you. ओम नमः शिवाय।